करें सेमेष्टर सिक्स का जो चैप्टर दाइज उसमें आज का ट्रोपिक है ट्राइट मिधेन डाइज ट्राइफिनाइल मिथेन डाइज आर ट्राइफिनाइल मिथेन डेरिवेटिव कंटेनिंग NH2, NR2 और OH ग्रोप उसमें भी बहुत सारा टॉपिक हम लोगों को पढ़ना है पहला जो है वो है मेलाकाइट ग्रीन तो देखिए आपको सुनते भी रहना है मेलाकाइट ग्रीन एक डाइज है बहुत इंपर्टन दाइज मेलाकाइट ग्रीन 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 गिवन दिस दाइज दू इस दीप ग्रीन ब्लू कलर विच इस वेरी मुच सिमिलर तो अ ओर अ व्व पर ग्रॉल्ट मेलाकाइट तो वहां से इसका नाम पढ़ गया मेलाकाइट ग्रीन ओके इसका हम लोग अब सिंथेसिस देखें हम लोग को पढ़ना इसका सिंथेसिस क्या होता है इसमें इस प्रिपार बाइट अ कंडशेतों अ क्यूद ग्रीन इसका इसमें इसका इसमें प्रेजिए हट्ट्री इसमें ख़एं आग नोग ग्रीन इसकाइट अग्रीन अग्रीन इसकार गया जी बैंजल लिएड इसका रियक्षन हमने करवा देना है किसके साथ अ एन एन डाइमिथाई मैं यहां पर एनेच टू डाल दें दोल जाएगा तो एनिलीन हो जाएगा लेकिन हमको क्या डालना है एन एन डाइमिथाईल एनिलीन टू मॉलिक्योड किसके प्रजेंस में H2SO4 के प्रजेंस में 373 केल्विन क्या होगा यह जो यहाँ पर H है यह जो यहाँ पर H है यह H2O का होगा क्या बचेगा इधर इसका दो बॉंड खाली इधर से दोनों एक एक बॉंड से इधर एटेच हो जाना है उसको एटेच कर देते हैं हम लोग हैंक पर क्या हो जाएगा CH3 दो N पर CH3 दो ठीक है तो पहले आप इसका equation लिख लिजे एक बार देख लिजे चलिए जो यह फर्स्ट एटेट नों का बना है लैंको बेस जिसको बोलते हैं इसका नों लोग oxidation करवाते हैं किसके दोरा PbO2 CH3 CWH क्या होता है यहाँ पर C यहाँ पर क्या लग जाना है OH ठीक है oxidation होगया addition of oxygen अब next step में इसका reaction करवाना है HCl से एक H+, को कहले लाते हैं HCl के लिए क्या होगा यह जो O है H इसके और H लग गया यह वला तो इसके चार्ज क्या जाएगा positive अब इधर क्या है अब क्या होगा इसमें आएगा Cl- लेकिन वो Cl- कैसे attach होगा वो आप देखे यह जो non pair of electron है यह यहाँ गया ऐसे bond बनाया ठीक है तो यह इधर sit कर गया और यह यहाँ sit कर गया यह निकल गया बाहर आप आराम से देखना क्या क्या हो रहा यह आजाए यहाँ पर double bond एक और मैं structure बनाता हूँ C यह तो गया H2O elimination of H2O ठीक है उपर क्या है जो जैसा है उसको यह से ही छोड़ देने का ठीक है नीचे में क्या हुआ है और आप दोनों साइड में से किसी में बना सकते हैं नीचे में क्या हुआ है double bond यह जो खत्यों है यह double bond C2I नया जो C2I यह आ गया है यहाँ पर यह दिख रहा आको एक bond आ गया यहाँ पर इसका तो bond का कोई काम नहीं H2I से भी eliminate हो चुका है नीचे क्या है नीचे में एक देखिया आप यहाँ पर N के साथ CH3 का hold 2 तो है ही अभी तो nitrogen का bond fulfill है ही एक जो non-pare के कारणे के extra bond बना है अब nitrogen का हो गया 4 bond that means इस पर क्या आएगा प्लस अब यहाँ पर CL- का attachment हो जाएगा ठीक है तो यह है structure of malachite green ओके तो यह था malachite green का synthesis next video में हम लोग next topic next diet को देखेंगे आप इसको practice कीजिए तब तक बाई